जय माता दी। आप सभी का आपके अपने चैनल Astrofriend Anshu में स्वागत है। मैं डॉक्टर अंशु गुप्ता आज इस वीडियो में बताने जा रही हूँ कि आपकी जन्मपत्री में विदेश योग बन रहा है। विदेश जाना चाहते हैं पर वीज़ा नहीं लग पाता है, वीज़ा लगते लगते रह जाता है। कोई ना कोई ऐसी अड़चन आ जाती है कि आप विदेश जाते जाते रह जाते हैं, या आप ट्रांसफ़र चाहते हैं, आपकी ट्रांसफ़र नहीं हो रही है किसी भी कारणवश। तब आपके मन में आता है कि ऐसा क्या हो रहा है, कहाँ पर कौन सी बात रुक रही है जिसके कारण विदेश जाने में अड़चन आ रही है। आप पढ़ाई के लिए विदेश जाना चाहते हैं, नहीं जा पा रहे हैं, ट्रांसफ़र चाहते हैं, नहीं हो पा रहा है, जिसको लेकर आपके मन में बहुत दुविधा चलती है, बहुत परेशान रहते हैं कि ऐसा क्या करूं मैं जिसके कारण मैं विदेश चला जाऊं। पढ़ने के लिए मुझे बाहर जाना है पर नहीं जा पा रहा, ट्रांसफ़र चाहिए पर ट्रांसफ़र नहीं हो पा रही है, तो क्या करूं। बताने जा रही हूं आज के वीडियो में वही छोटे-छोटे उपाय जो इतने कारगर हैं, यदि आप उन्हें पूरे मन और विश्वास के साथ करेंगे तो निश्चित ही आप विदेश ज़रूर जाएंगे। ट्रांसफ़र रुक रहा है तो ट्रांसफ़र ज़रूर होगा। कौन से हैं वो उपाय, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें। विदेश जाने की बहुत स्ट्रॉन्ग इच्छा है, मुझे विदेश जाना है, मुझे पढ़ने के लिए विदेश जाना है, पर हर बार कुछ ना कुछ ऐसी अड़चन आती है कि वीज़ा लगते लगते रुक जाता है। बहुत टेंशन होती है, बहुत मन दुखी होता है कि ऐसा क्या करूं। करिए उपाय, निश्चित ही आप बाहर जाएंगे। क्या करना है आपने? पहला उपाय, ये उपाय आपने ग्यारह शनिवार तक करना है। इसमें आपने साबुत उड़द की दाल लेनी है और साबुत चावल लेना है, जिसको हम अक्षित कहते हैं। इक्वल मात्रा में लेना है। यदि आपने आधा किलो साबुत उड़द ली है तो आधा किलो आपने साबुत चावल लेना है। दोनों को मिलाकर आपने खिचड़ी बनानी है। इस खिचड़ी में आपने गरम मसाला साबुत और नमक डालना है। इसके अलावा आपने कोई मसाले नहीं डालने हैं। इस खिचड़ी को बनाकर आपने शनिवार के दिन सूर्यास्त के बाद गरीबों में बांटना है। ऐसा आपने ग्यारह शनिवार करना है। दूसरा उपाय, आपने पांच प्रकार की दाल लेनी है, कोई भी दाल ले सकते हैं, पांच प्रकार की दाल लेनी है। उसको पीस के एक पाउडर बनाना है। उसमें आपने थोड़ा सा आटा डालना है, बूरा डालनी है और देसी घी डालना है। यहाँ पर घी गाय का होना चाहिए। इसको अच्छे से मिलाइए और जहाँ पर चींटियाँ होती हैं वहाँ पर आपने इसको रोज़ डालना है। ऐसा आपने जब तक करना है जब तक आपका वीज़ा नहीं लग जाता है।
करिए इस उपाय को, आपका वीज़ा ज़रूर लगेगा। ट्रांसफ़र रुक रहा है, किसी भी कारण रुक रहा है, ट्रांसफ़र ज़रूर होगा। इसके साथ ही आपने एक मिट्टी की हांडी लेनी है, छोटी सी लेनी है, जैसे आप मंदिर में रखते हैं छोटी सी एक लुटिया रखते हैं ना, उसी प्रकार की मिट्टी की लेनी है, ढक्कन वाली लेनी है। इसमें आपने इस उपाय को आपने रविवार के दिन करना है। इसमें आपने शहद भरना है। शहद ध्यान रखिए प्योर होना चाहिए, नकली शहद नहीं लेना है। प्योर शहद इसको भरिए और इसको किसी भी सुनसान जगह पर मिट्टी में आपको दबा कर आना है। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि कोई इसको दबाते समय आपको देखे नहीं, रोके टोके नहीं, और आपने भी इस उपाय को करके सीधा घर आना है, हाथ मुँह धोने हैं। पर जब आप इसे मिट्टी में दबा रहे हैं उस समय आपने कामना करनी है कि मैं खुशी खुशी विदेश जा रहा हूँ। अब आप जिस भी चीज़ के लिए जा रहे हैं वो बोलना है कि मैं नौकरी के लिए जा रहा हूँ, मैं पढ़ाई के लिए जा रहा हूँ, या मेरा ट्रांसफ़र इस जगह पर हो गया है। ऐसा आपने बोलकर उसे दबा देना है। ये उपाय आपने एक ही बार करना है। इस उपाय को करेंगे तो जो भी अड़चन, बाधा, परेशानी आ रही है वो दूर होगी और आप जल्द से जल्द विदेश जाएंगे। और आपने मंगलवार के दिन इस उपाय को करना है। इसमें आपने करना क्या है, हनुमान जी का एक मंत्र है, ज़्यादातर सभी को ही आता है। पवन तने संकट हरन मंगल मूर्ति रूप, राम लखन सीता सहित हृदय बसहु सुर भूप। इस मंत्र की आपको चैंटिंग करनी है, यानी कि आपने पूरा दिन इसको अपने मन में बोलना है। कोई गिनती नहीं है, कोई माला नहीं है, कोई आपको मंदिर में नहीं बैठ के करना है। आपको सुबह से लेकर रात तक इसको अपने मन में बोलना है। कुछ भी, आप ऑफिस जा रहे हैं, आप गाड़ी में बोल सकते हैं, ऑफिस में खाली बैठे हैं तब कर सकते हैं, घर में खाली समय में करना है। और हाँ, महिलाओं के मन में ये डाउट रहता है कि पीरियड्स के टाइम में करना है या नहीं करना है। ये पूजा नहीं है, पूजा मंदिर में बैठ के की जाती है। ये आप एक चैंटिंग कर रहे हैं, इसमें पीरियड्स का कोई रोल नहीं है। आप मन में चैंटिंग करिए, करते रहिए और देखिए रिज़ल्ट। आपके विदेश जाने में, आपका वीज़ा लगने में, आपका ट्रांसफ़र होने में जो भी परेशानी, दिक्कतें, बाधाएं आ रही हैं वो सभी दूर होगी। अब यहाँ ज़रूरी नहीं है कि आपको सारे उपाय करने ही करने हैं। मैंने आपको हर तरीके से उपाय बताए हैं। जो उपाय आप पूरे मन और विश्वास के साथ कर सकते हैं उन्हें करिए, जितने कर सकते हैं उतने करिए। पर हर उपाय अपने आप में अचूक है, हर उपाय अपने आप में पूर्ण फल देने वाला है। चाहिए सिर्फ श्रद्धा और विश्वास, करके देखिए, रिजल्ट आपको स्वयं मिलेगा। तो मित्रों, ये थी जानकारी कि आपका किसी भी तरीके से विदेश जाने में कोई बाधा आ रही है, वीज़ा नहीं लग रहा है या ट्रांसफ़र रुक रही है, तो कौन से उपाय करें। करिए इन उपायों को।
उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत ही लाभकारी साबित होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करें। वीडियो से संबंधित यदि आपका कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर आप पूछ सकते हैं। अपने चैनल Astrofriend Anshu को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें। आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ भी डेली अपडेट्स रहते हैं। डेली का राशिफल होता है, डेली का पंचांग होता है और बहुत यूज़फुल काम के टिप्स होते हैं। तो करिए फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो। जय माता दी, आपका दिन शुभ हो।